intellcity, a platform where you can learn, teach, research, and repeat.
MATLAB में किसी भी फिगर को हाई क्वालिटी में कैसे सेव किया जाता है तो ये आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। मेरे पास ऑलरेडी एक कोड यहाँ पे रिटर्न है, तो मैं एग्जीक्यूट करता हूँ ताकि कोई फिगर मेरे सामने आ जाए। ये फिगर आ चुकी है, इस फिगर को मैं मैक्सिमाइज कर रहा हूँ। इसको सेव करने के बहुत सारे मेथड्स हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल मेरे पास पहला मेथड जो है वो ये है, जो कि सबसे अच्छा है, जिसमें आपको हाई क्वालिटी वर्जन फिगर का सेव करने का मौका मिलता है। मैं फाइल पे क्लिक करता हूँ। फाइल पे क्लिक करने के बाद एक्सपोर्ट सेटअप, एक्सपोर्ट सेटअप पे आप क्लिक करेंगे। एक्सपोर्ट सेटअप में आपसे ये पूछेगा कि साइज़ क्या हो फिगर का, रेंडरिंग क्या हो। तो आप रेंडरिंग में आ, यहाँ पे इसकी डीपीआई इंक्रीज़ करते हैं, तो अगर आप यहाँ पे 600 तक ले जाते हैं तो आपकी क्वालिटी फिगर की इंक्रीज़ हो जाएगी। दूसरा ये है कि यहाँ पे कस्टम कलर भी आप लगा सकते हैं। जो बैकग्राउंड में आपको ये फिगर में ग्रेइश कलर नज़र आ रहा है, अगर आप ये चाहते हैं कि फिगर के अंदर ये ना हो बल्कि वाइट कलर हो, तो आप यहाँ पे डब्ल्यू मेंशन कर दें। इसका फ़ायदा ये होगा कि जब भी आप किसी डॉक्यूमेंट में फिगर को पेस्ट करेंगे तो ऑलरेडी डॉक्यूमेंट का जो बैकग्राउंड होता है वो वाइट होता है, तो आपका जो फिगर है वो वहाँ पे अच्छी तरह आ, उसका विजन विजुअली अच्छी लगेगी। तो ऐसा करता हूँ कि एक्सपोर्ट पे क्लिक करता हूँ। एक्सपोर्ट पे क्लिक करने के बाद मैं इस फिगर को आ, सेव करता हूँ। सेव करने के लिए बहुत सारी ऑप्शंस हैं, बीएमपी भी है, ईपीएस भी है, जेपैग और और पीडीएफ, पीजीएम, पीपीएम, एसवीजी, टिफ और टिफ विद नो कंप्रेशन, बहुत सारी ऑप्शंस हैं। तो इसमें मैं टिफ विद नो कंप्रेशन करता हूँ और साथ ही यहाँ पे इसका मैं नाम चेंज कर देता हूँ। यहाँ पे नाम मैंने रख दिया जी इसका वन, वन डॉट टिफ। इसको सेव करता हूँ। ये आपके करंट फोल्डर में, जो आपका करंट फोल्डर है उसमें सेव हो जाएगी। इसको ओके करते हैं। अभी सेव हो रही है और साथ साथ क्योंकि आ, मैंने नो कंप्रेशन के साथ किया तो सेविंग में ज़रा थोड़ा टाइम लगाएगी। ये आगे जी आपकी one dot tiff, one dot tiff, इसका साइज़ देख रहे हैं बहुत ज़्यादा। तो मैं इसको डबल क्लिक करता हूँ। डबल क्लिक करने से अब इसका, अब इसकी रेजोल्यूशन आप देख सकते हैं कि कितनी ज़्यादा है। मैं इसको जूम कर रहा हूँ, काफ़ी हद तक मैंने जूम कर दिया और इसके जो पिक्सल्स हैं वो ब्रेक नहीं हुए। तो एक तो मेथड ये था। अब इस मेथड में जो देखने वाली चीज़ है, ये आपको नज़र आ रहा है कि जिस तरह मेरा स्क्रीन का साइज़ था फिगर में, ज़रा देखिएगा, स्क्रीन का साइज़ था ये बिल्कुल, इसमें जो आपको विड्थ है वो ज़्यादा नज़र आ रही है। तो अगर आप ये चाहते हैं कि इसका जो साइज़ है, फिगर का साइज़ है वो चेंज हो जाए, तो आप उसी साइज़ में ले जाके अपनी फिगर को सेव करें। लाइक मैं अब ये साइज़ ये रखता हूँ, फिगर को इस साइज़ में जाके सेव करता हूँ। तो मैंने अपने लिहाज से ये साइज़ ये वाला सोचा हुआ है। तो मैं फाइल पे दोबारा क्लिक करता हूँ, एक्सपोर्ट सेटअप पे क्लिक करता हूँ। 600 ऑलरेडी है मेरे पास, तो अगर नहीं है तो आप यहाँ पे चेंज कर लीजिएगा। बैकग्राउंड वाइट है। एक्सपोर्ट करने के बाद मैं अब इसको टू डॉट टिफ में सेव कर लेता हूँ।
तो ये सेव हो रही है। सेव होने के बाद इसको मैं बंद करता हूँ और यहाँ पे आपको दिखाता हूँ कि ये टू डॉट टिफ मेरे सामने आ चुकी है। आप देख रहे हैं कि ये बिल्कुल उसी साइज़ में सेव हुई है जिस साइज़ में आपने इसे एक्सपोर्ट किया था। तो इसको, इसका फ़ायदा क्या है, आ, ये डॉक्यूमेंट में जब जिस डॉक्यूमेंट में आप पेस्ट कर रहे होंगे वहाँ से आपको अंदाज़ा होगा कि आ, आपको किस साइज़ में इस फिगर को बनाना है। तो मैं ऐसा करता हूँ कि सबसे पहले वन डॉट टिफ यहाँ पे पेस्ट करता हूँ, ये वन डॉट टिफ आ गई और इसी तरह आ, मैं यहाँ पे टू डॉट टिफ जो है वो पेस्ट करता हूँ। तो आपको खुद ही पता चल जाएगा कि आ, किसका ज़्यादा जो है ना इम्पोर्टेंस है आपके डॉक्यूमेंट में। तो देख रहे हैं कि ये फिगर किस तरह आ रही है और ये फिगर किस तरह आ रही है। तो आप अपने डॉक्यूमेंट के साइज़ के लिहाज से, आ, कुछ डॉक्यूमेंट टू कॉलम होते हैं तो उसके अंदर आपको आप, फिगर का साइज़ उसी लिहाज से सेट करना होता है, तो आप उसी लिहाज से ही सेट कर सकते हैं। तो ये एक ये मेथड है जिसमें आप स्क्रीन साइज़ को चेंज करके आप एक्सपोर्ट करें। दोनों की रेजोल्यूशन बराबर है, लेकिन मसला जो है वो स्क्रीन साइज़ का है, यानी कि फिगर साइज़ का। तो I guess ये अच्छी ऑप्शन है। दूसरा ये कि आप आ, किसी भी डॉक्यूमेंट में जाकर इसको मज़ीद जो, जो कि आपको नज़र आ रहा है कि साइड पे आपको एक्स्ट्रा मार्जिन्स नज़र आ रहे हैं इस फिगर में भी और इस फिगर में भी, तो आप यहाँ पे जाके इसको क्रॉप भी कर सकते हैं। ये मैंने इनको क्रॉप कर दिया, ये एक्स्ट्रा मार्जिन्स आ रहे हैं। और अगर आप ये चाहते हैं कि MATLAB आपको ये मार्जिन्स पहले से ही ख़त्म करके दे, मतलब फिगर्स को टाइट करके दे, तो उसके लिए भी MATLAB में ऑप्शंस हैं, तो वो हम देखते हैं कि वो क्या है। उसके लिए बड़ा सिंपल सा है कि MATLAB आपको एक फंक्शन देता है export graphics के नाम से। export graphics को आ, लिखते किस तरह है, export graphics, जिस फिगर को आपने सेव करना है उस फिगर के आ, नीचे जाके, मतलब उसी फिगर जहाँ पे वो फिगर बन रही हो उसके नीचे जाके आपने export graphics का फंक्शन यूज़ करना है और उसमें आप लिखेंगे G C F get current figure, या आपकी जो फिगर जो बनी होगी उसको आपने बंद नहीं करना, जो भी फिगर खुलेगी उसको आपने बंद नहीं करना और डायरेक्टली ये कमांड जो है ना आपके सामने आपने ये लिखनी है। तो जी सी एफ आ गया। जी सी एफ के बाद आपने यहाँ पे उस फिगर को आप किस नेम से सेव करना चाहते हैं, लाइक मैं वन डॉट टी I F जो कि ऑलरेडी मेरी बनी हुई है, मैं बल्कि वन डॉट टिफ की जगह पे थ्री डॉट टिफ कर देता हूँ, ये बताएं आप इसे। और साथ ही आप बताएं कि आ, आ, इसकी रेजोल्यूशन कितनी होनी चाहिए, तो मैं यहाँ पे रेजोल्यूशन सिक्स हंड्रेड दे रहा हूँ, हाँ, क्योंकि मैं क्वालिटी ज़्यादा चाह रहा हूँ। और साथ आप ये भी बता दें कि बैकग्राउंड क्या होना चाहिए, तो ये ऑप्शंस भी हैं यहाँ पे कि बैकग्राउंड क्या होना चाहिए। तो बैकग्राउंड कलर जो है वो मैं अपनी तरफ से वाइट रख देता हूँ। तो आपकी फिगर जिस कलर में भी बनी हो, बैकग्राउंड कलर बेशक ग्रे हो, लेकिन जब सेव होगा तो वाइट कलर में होगा। इसको मैं रन करता हूँ, देखते हैं ये क्या सेव करता है।
अब ये ये फिगर रन हो गई, रन हो गई और उसके बाद ये सेव हो जाएगी। चलें जी, देखते हैं कि ये थ्री डॉट टिफ मेरी बन चुकी है, थ्री डॉट टिफ आ गई है। ये देखिए ये बिल्कुल ही टाइट मार्जिन्स के साथ, जहां पर आपका आखिरी पिक्सल फिगर का होगा तो वह उसके बाद से इसने इसको क्रॉप कर दिया। तो ये एक अच्छा ऑप्शन है जिसमें आप मार्जिन्स को, जो एक्सटर्नल मार्जिन्स हैं, इनको चेंज कर सकते हैं। हाँ, ये जो सब प्लॉटिंग हुई हुई है इसके दरमियान का अगर आप मार्जिन चेंज करना चाहते हैं तो वो आप, मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। तो अभी फ़िलहाल ये है कि आप फिगर को सेव कैसे करते हैं। फिगर को सेव करने के लिए आ, कुछ और आ, भी थे, कुछ और एक्सटेंशंस भी थी, टिफ, पीएनजी और इनके अलावा, तो वो देखते हैं वो क्या है। तो मैं इसको रन किया, रन करने के बाद मैं दोबारा से अब एक्सपोर्ट करूंगा। एक्सपोर्ट, हाँ, दूसरी बात ये कि अगर आप ये चाहते हैं कि ये जो ग्रेश बैकग्राउंड है ये नज़र भी ना आए यहाँ पे, एक तो ये था कि export graphics करते हुए वो वाइट में सेव करें, लेकिन आप अगर आप चाहते हैं कि ये जो पॉपअप हुई है फिगर ये ये ग्रेश बैकग्राउंड के साथ ना हो बल्कि वाइट बैकग्राउंड के साथ हो, तो जब आप फिगर की कमांड यहाँ पे देते हैं तो उस फिगर की कमांड के साथ ही आप यहाँ पे एक कलर का कीवर्ड यूज़ करें और कलर के कीवर्ड में आप यहाँ पे आर जी बी ट्रिपलेट यूज़ कर सकते हैं। आर जी बी ट्रिपलेट में I guess one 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 जो होता है वो वाइट के लिए होता है। तो इसको मैं एग्जीक्यूट करता हूँ, देखते हैं कि ये वाइट, देखें जी वाइट हो गई है। तो आप कलर कलर के बाद वन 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 देंगे तो ये वाइट बैकग्राउंड इसका हो जाएगा। तो ये थी एक्सपोर्ट की ऑप्शंस और बैकग्राउंड कलर कैसे चेंज करना। दूसरा ये कि ये तो हाई क्वालिटी ग्राफ आपको बना के दे देगा, लेकिन अगर आप ये चाहते हैं कि figure as a dot fig file save हो जाए, dot fig file actually MATLAB की फिगर फाइल है, तो उसके लिए आप क्या करेंगे, उसके लिए आप एक्सपोर्ट सेटअप में आए। सेटअप में आने के बाद आप रेंडरिंग में अपनी जो पसंदीदा रेजोल्यूशन है वो सिलेक्ट करें, एक्सपोर्ट करें। एक्सपोर्ट करने के बाद आप यहाँ पे एक डॉट फिग फॉर्मेट होगा, MATLAB फिगर, इसमें आप सेव कर सकते हैं। लाइक मैं यहाँ पे अभी वन डॉट फिग इसमें मैं सेव करने लगा। तो ये मेरे पास जो फाइल है वो मेरे वर्क्स सॉरी करंट फोल्डर में वन डॉट फिग के नाम से सेव हो जाएगी। अब इसका फ़ायदा ये होगा कि वन डॉट फिग अब सेव हो चुकी है, तो बाकी फाइल्स जो हैं one dot tiff, two dot tiff, three dot tiff files जो हैं वो MATLAB में एडिटेबल नहीं है, मतलब आप इसके अंदर मजीद चेंज नहीं कर सकते, वो बस MATLAB ने एक फिगर सेव कर दी है। लेकिन वन डॉट टिफ का फ़ायदा ये है कि आप जब इसे डबल क्लिक करेंगे तो ये आपको MATLAB में ही ये फिगर ओपन करके दे देगा। देखिए मैं दोबारा से वन डॉट टिफ करता हूँ, पे डबल क्लिक करता हूँ, डायरेक्टली वो फिगर ओपन हो गई। अब अगर आप इसे जूम करना चाहें, इसमें एडिटिंग वगैरह करना चाहें तो वो कर सकते हैं, राइट। तो ये एक, एक मेथड है, एक अच्छा, अच्छा तरीका है अपनी फिगर को सेव करने का, ताकि आप फ्यूचर में इस फिगर में थोड़ी सी चेंजिंग करके दोबारा से सेव करवाना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। अब जैसे मैंने ये चेंजिंग कर ली है, चेंजिंग करने के बाद मैं इसको एक्सपोर्ट सेटअप करता हूँ और यहाँ पे मैं इसको एज अ PNG अब सेव करने लगा, one dot P N G, one dot P N G मेरे पास सेव हो चुका है। ये देखिए सेव हो चुका है। मैंने इस एरिया को, इस फर्स्ट, अ, सब प्लॉट को मैंने जूम किया हुआ था, वो एज इट इज़ यहाँ पे जूम होकर ही आया है। तो ये था, अ, एक्सपोर्ट मेथड, और एक मैंने आपको बता दिया export graphics मेथड। एक और मेथड है जिसमें हम सेव करते हैं, अ, वो क्या है, वो डायरेक्टली सेव, वही स्क्रीन साइज के इश्यूज यहाँ भी हैं। तो अगर आप स्क्रीन साइज चेंज करना चाहते हैं तो चेंज कर सकते हैं। लाइक मैं इस वक्त ये वाला साइज यूज़ कर रहा हूँ जो कि बिल्कुल ही, बिल्कुल ही ठीक नहीं है। चलें इसमें मैं जाके फाइल पे क्लिक करता हूँ। फाइल पे क्लिक करने के बाद आप सेव एज पे क्लिक करें। जब आप सेव एज करेंगे तो ये भी आपको वही, वही वाले ऑप्शन देगा कि आप किसमें सेव करना चाहते हैं। मैं इस वक्त सेव करना चाहता हूँ जी बी एम पी में। बी एम पी में अनटाइटल्ड डॉट बी एम पी मैंने सेव कर दिया। यहाँ पे अभी अनटाइटल्ड डॉट बी एम पी आ गया, तो इसमें ये आ गया। इसमें डबल क्लिक करता हूँ तो ये मेरे पास एक फाइल आ गई। तो क्योंकि मैंने अपनी स्क्रीन साइज सही नहीं रखी थी तो जिसकी वजह से मेरे पास अ, जो फिगर है वो सही नहीं आई। तो एक तो ये मेथड है। तो आपने अपना स्क्रीन साइज जो है ना वो सही रखना। तो स्क्रीन साइज ये रखने के बाद अब अगर आप सेव करेंगे तो अब बिल्कुल अ, सही आएगी। मैं वन टाइटल बी एम पी में दोबारा से सेव कर रहा हूँ, आई गेस सेव हो गई है। मैं अनटाइटल्ड डॉट बी एम पी को देखता हूँ तो वो ये बन गई। तो स्क्रीन साइज़ का, आ, यानी कि स्क्रीन साइज़ मतलब फिगर साइज़ का आ, बहुत ज़्यादा रोल है इसमें। तो ये तो एक मेथड मैंने आपको बता दिया। इसी तरह एक और मेथड है आ, जो कि नॉर्मली यूज़ किया जाता है डायरेक्टली फिगर को कॉपी करने के लिए। कॉपी, ये तो अभी था सेव, फिगर को सेव करना। अगर आपने फिगर को कॉपी करके डायरेक्टली पेस्ट करना है आ, अपने डॉक्यूमेंट में, चाहे पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन हो या फिर वर्ड डॉक्यूमेंट हो, तो उसमें आप क्या करेंगे, आप है ना एडिट पे क्लिक करेंगे। एडिट पे क्लिक करने के बाद कॉपी फिगर पे क्लिक करेंगे। कॉपी फिगर पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जाके आप कंट्रोल वी, ये आपका सेव हो गया। तो ये एक और मेथड है, आप कॉपी करके यहाँ पे डायरेक्टली पेस्ट भी कर सकते हैं। लेकिन इसका नुकसान ये है कि आपने कॉपी करके यहाँ पेस्ट कर दिया, लेकिन सेपरेटली आपके पास वो फिगर फाइल नहीं पड़ी। तो इस तरीके से आप MATLAB के अंदर फिगर्स को, फिगर्स की हाई क्वालिटी वर्जन्स सेव भी कर सकते हैं और कॉपी भी कर सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक कीजिएगा और चैनल को आपने लाजमी सब्सक्राइब करना है। Thank you.